नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल Know Your Stocks में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं शालीमार प्रोडक्शंस के बारे में, क्योंकि शालीमार प्रोडक्शन ने अपने सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट को प्रेजेंट कर दिया है और देखेंगे कि इनका रिजल्ट इस बार का कैसा आया है। क्योंकि फ्रेंड्स, आपको पता होगा कि इसमें आर सत्यमूर्ति जी ने मार्च 2022 में 10% डायरेक्ट स्टेक लेकर के इन्होंने अपना इसमें होल्डिंग को बरकरार रखा है। इसके अलावे सितंबर 2022 में 10% से आर एस सत्यमूर्ति जी का जो स्टेक है वो 15% से भी ज़्यादा हो जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, इस स्टॉक में एक और इन्वेस्टर हैं जिन्होंने पिछले क्वार्टर में ही अपने स्टेक को इसमें लिए हैं और उनका नाम है मधुसूदन चक्रवर्ती। इन्होंने करीब करीब 2% स्टेक इसमें लिए हैं फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं कि ये बड़े इन्वेस्टर जो इसमें इंटर कर रहे हैं, इसके बावजूद भी इनका जो रिजल्ट इस बार का आया है वो कैसा आया है, इसके बारे में माइनिंग अवश्य किया जाना चाहिए और इसकी हकीकत को भी हम आपके सामने रखेंगे। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखने की कोशिश करेंगे। फ्रेंड्स, शालीमार प्रोडक्शन का यहाँ पे आपके सामने जो फिगर शो रहे हैं, it means उनका यहाँ लोगो लगा हुआ है और अभी-अभी इन्होंने अपने रिजल्ट को प्रेजेंट किया है 10 मिनट पहले ही। फ्रेंड्स, आपके सामने यहाँ पे जो फिगर प्रेजेंट हो रहे हैं, ये फिगर इन लाख में प्रेजेंट हो रहे हैं, तो आप इसे इन लाख में ही कंसीडर करेंगे। फ्रेंड, इस कंपनी ने जो अपना टोटल इनकम पोस्ट किया है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से और अदर इनकम से, वो सिर्फ और सिर्फ छत्तीस लाख चौरासी हज़ार का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो सत्तर लाख सत्तर हज़ार का, जबकि पिछले ईयर सितंबर क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो एक करोड़ तैंतालीस लाख पचास हज़ार का। तो फ्रेंड्स, यहाँ देख सकते हैं कि इनका जो इनकम है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर 50% के आसपास गिरते हुए आपको यहाँ पे दिखेगी। तो फ्रेंड्स, इस रीजन को भी हम फाइंड आउट करेंगे और उसे जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए पहले देख लेते हैं कि ये कंपनी एक्सपेंस कितना पोस्ट किया है। तो फ्रेंड्स, इस कंपनी ने जो अपना टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया है इस क्वार्टर में वो इक्यावन लाख तेरह हज़ार का और पिछले क्वार्टर में अड़सठ लाख अड़तालीस हज़ार का, जबकि पिछले ईयर सितंबर क्वार्टर में एक करोड़ अड़तीस लाख का ये कंपनी टोटल एक्सपेंस पोस्ट करती है। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ देख सकते हैं कि कंपनी जितना प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पा रही है उससे कहीं ज़्यादा ये कंपनी अपना एक्सपेंस पोस्ट कर रही है। तो फ्रेंड्स, अगर ये कंपनी अपने एक्सपेंस को कंट्रोल करती तो डेफिनेटली ये कंपनी अभी भी प्रॉफिट में आपको देखने को मिलता। यहाँ देख सकते हैं कि इक्यावन लाख से ऊपर का ये कंपनी एक्सपेंस करती है, जबकि कंपनी इनकम जनरेट करती है सिर्फ और सिर्फ 36 लाख के आसपास। तो यहाँ आप कह सकते हैं कि कंपनी का जितना प्रॉफिट जनरेट नहीं हो पा रहा है उससे कहीं ज़्यादा ये कंपनी एक्सपेंस पोस्ट कर रही है। तो ऐसा क्यों कर रहा है, इसके बारे में भी हम आपको लास्ट में चर्चा करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि नेट प्रॉफिट ये कंपनी कितना पोस्ट किया है। फ्रेंड्स, इस कंपनी ने जो अपना टोटल नेट प्रॉफिट पोस्ट किया है इस क्वार्टर में वो चौदह लाख तीस हज़ार का और ये चौदह लाख तीस हज़ार कंपनी का माइनस में है और कंपनी को चौदह लाख तीस हज़ार का लॉस हुआ है, न कि कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। जबकि पिछले क्वार्टर में कंपनी प्रॉफिट में थी और दो लाख बाईस हज़ार का ये कंपनी प्रॉफिट जनरेट करके प्रेजेंट किया था। वहीं पिछले ईयर सितंबर क्वार्टर में ये कंपनी अपना जो नेट प्रॉफिट पोस्ट किया था वो पाँच लाख पचास हज़ार का। तो फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हैं कि कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो पूरी तरह से इस क्वार्टर में इरोड हो चुका है। तो फ्रेंड्स अब सवाल आता है कि ये जो बड़े इन्वेस्टर इसमें इंटर हो रहे हैं और बड़ा बड़ा क्वांटिटी लेकर के, तो आप समझ सकते हैं कि 10 से 15% का स्टेक मायने रखता है फ्रेंड्स किसी भी कंपनी में। तो अगर ये जो बड़े इन्वेस्टर हैं इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, इसके बावजूद भी जो इनका रिजल्ट है वो नीचे आ रहा है, तो कहीं ना कहीं कुछ चल रहा है फ्रेंड्स। तो हम आपको यही कहेंगे कि आपको घबरा के स्टेक को सेल नहीं करने हैं, क्योंकि फ्रेंड इस स्टॉक का जो प्राइस है वो बहुत ही कम पे ट्रेड कर रहा है और हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं कि अगर आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं तो आप ऐसा समझ के इन्वेस्ट करिए कि आपका पैसा डूब चुका है। इसमें जो ऑपरेटर्स हैं वो काफ़ी हद तक हावी हैं और इस स्टॉक को बहुत नीचे ले जाने की कोशिश भी कर रहे हैं ताकि जो इन्वेस्टर हैं वो अपना स्टेक सेल करके इस स्टॉक से निकल जाए। लेकिन फ्रेंड्स इस स्टॉक में अगर आप बने रहते हैं तो डेफिनेटली इस स्टॉक का जो प्राइस है आने वाले समय में आपको एक अच्छा मोमेंट में देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स ये एक ट्रैप है और इस ट्रैप में आपको फंसने की आवश्यकता नहीं है। जो इस स्टॉक में नया एंट्री लेना चाहते हैं, इसमें सिर्फ और सिर्फ आप उतना ही पैसा इन्वेस्ट करें जितना कि आप पान खा के थूक देते हैं या फिर सिगरेट पी के उड़ा देते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।